Hi, first of all online tarot certification course जिसका काफ़ी टाइम से काफ़ी सारे लोग वेट कर रहे हैं, वो लॉन्च हो गया है और अभी Early Bird Discount भी चल रहा है। तो मैं अपनी यूट्यूब फैमिली को यही कहूँगी कि अगर आप वाकई में कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस अपॉर्चुनिटी को ज़रूर अवेल करें। एंड Tarot कार्ड रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, चाहे फिर वो आपका लगन हो, सन साइन हो, मून साइन हो या फिर नाम के हिसाब से आपकी राशि हो। तो चलिए जी, कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल शुरू करते हैं। तो चलिए Sagittarius, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं page of wands reverse and two worlds reverse. और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में अगर आप पीछे किसी भी दो चीज़ों में अटके हुए थे, कुछ के लिए हो सकता है आप डिसीजन चॉइस नहीं ले पा रहे थे या कोई भी रीज़न था, तो इस वीक कहीं इन्हीं एनर्जीज़ में से आप बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। और जैसे कि मैंने कहा कि सबके लिए यहाँ पे डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन कार्ड्स कहते हैं कि कहीं एक्सटर्नल इंटरनल वर्ल्ड से रिलेटेड चीज़ें इन सिंक नहीं थी, यानी कि आप you know कुछ और चाह रहे थे, एक्सटर्नल वर्ल्ड में कुछ और हो रहा था, आप डिसाइड नहीं कर पा रहे थे कि आप जो चाह रहे हैं आप उसके हिसाब से चलें या फिर एक्सटर्नली जो चीज़ें हो रही हैं आप उसके हिसाब से चलें, या फिर जो भी लोग आपके आसपास हैं वो आपसे कोई और एक्सपेक्टेशंस रख रहे थे, उनकी कुछ और you know intentions थी और आप कुछ और चाह रहे थे। तो देखिए इस तरीके से इंटरनल एक्सटर्नल वर्ल्ड से रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले थे, वो कहीं इस वीक सॉर्ट आउट होते हुए दिख रहे हैं और फाइनली you know आप डिसाइड करते हुए दिख रहे हैं कि आपने किस चीज़ पे फोकस करना है, जो इंटरनली आप चाह रहे थे या फिर जो एक्सटर्नली हो रहा था। और देखिए इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड कहीं एक इमेच्योर एनर्जीज भी इस वीक रहती हुई दिख रही हैं। या तो आप ओवर एक्साइटेड हो रहे हैं, ओवर एंथुजियास्टिक हो रहे हैं, या फिर एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट थोड़ा सा लो रह रहा है और एक चाइल्डिश सा बिहेवियर या तो आपका रह रहा है या फिर आपके वर्क फ्रंट में कोई इमेच्योर इंसान है जिसकी वजह से कुछ इश्यूज, कुछ मसले हो रहे हैं। तो यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी Sagittarius कि इस वीक कोई भी बड़ा डिसीजन, कोई भी बड़ी चॉइस, कोई एक्सपीरियंशियल इंसान से बात करे बगैर ना लें और कैसे इन्हीं एनर्जीज में एक बैलेंस आप ला सकते हैं उस पर ज़रूर फोकस करें। और देखिए इस वीक हो सकता है कि नए तरीके से आप चीज़ों को करना चाह रहे हैं, थोड़े से इम्पल्सिव हो रहे हैं, थोड़ी सी जल्दबाजी कर रहे हैं और एक रेस्टलेसनेस भी किसी लेवल पे आप महसूस कर रहे हैं, तो कोशिश करें कि इस रेस्टलेसनेस को आप पैसिफाई करें, एक कामिंग एनर्जीज अपने लिए लेकर आएँ। थोड़ा सा देखिए आप मेडिटेशन कर सकते हैं, आप फिजिकल एक्सरसाइज कर सकते हैं, या जो चीज़ आपके लिए वर्क करती है आप वो कर सकते हैं। कहने का मतलब है आप कुछ ना कुछ ज़रूर ऐसा करें जिससे कि आपका माइंड थोड़ा सा शांत रहे और आपकी एनर्जीज में भी एक बैलेंस रहे, क्योंकि फिर से देखिए यहाँ पे पेज ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है या तो आप ओवर एक्साइटेड एंथुजियास्टिक हो रहे हैं या फिर एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट लो रह रहा है। और अगर कोई इंसान है आपके वर्क फ्रंट में जिनकी इमेच्योर सी एनर्जीज़ हैं तो उन पे इस वीक आप इतनी अटेंशन ना दें। आपकी हैं तो आप ख्याल रखें कि कैसे मैच्योरिटी के साथ आप चीज़ों को डील करें। एंड किसी email, message, news, phone call का अगर आप वेट कर रहे हैं तो इस वीक आपको मिलता हुआ नहीं दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं eight of swords reverse and the king of roses. और देखिए ये कार्ड भी कहीं एक हेल्पलेस होपलेस सी सिचुएशन में रहने की बात करता है। तो पीछे हो सकता है कि अगेन ऐसी ही एनर्जीज में आप थे जहाँ पे बहुत एक कंफ्यूजन थी, बहुत ज़्यादा आपको समझ नहीं आ रहा था कि कैसे आप चीज़ों को डील करें, आप बंधा हुआ महसूस कर रहे थे। इस वीक कहीं इन्हीं एनर्जीज से आप अपने आप को बाहर निकालना चाह रहे हैं, कहीं एक फ्रीडम अपने लिए लाना चाह रहे हैं, एक क्लैरिटी लाना चाह रहे हैं, चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर जो चाहते हैं उसको परस्यू करना चाह रहे हैं। और इन्हीं सब चीज़ों से related the king of roses का कार्ड कहता है कि किसी इंसान की तरफ से बहुत एक सपोर्टिव, बहुत एक you know helping energies आपके लिए रह सकती हैं। ये इंसान कोई भी हो सकता है, लेकिन आपका कोई लव्ड वन, आपका कोई क्लोज वन ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है और मेल फिगर ज़्यादा रहते हुए दिख रही हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो हम बहुत ज़्यादा इस चीज़ पे नहीं कहेंगे कि भाई मेल ही फिगर होंगी, कुछ के लिए फीमेल फिगर भी हो सकती हैं। और देखिए इन्हीं जो भी इश्यूज पीछे थे जिसमें से आप निकलने की कोशिश कर रहे हैं, इस टाइम पे एक लविंग केयरिंग एनर्जीज भी आपकी रह रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि देखिए ये कंफ्यूजन किसी इंसान को ही लेकर है, कुछ के लिए हो सकता है कि इस सिचुएशन में कोई इंसान आपको हेल्प कर रहे हैं इसमें से बाहर निकलने के लिए, कुछ के लिए हो सकता है कि एक लविंग केयरिंग एनर्जीज अगेन आपको इसी सिचुएशन में एक्सटर्नली आपके लव्ड वंस, आपके क्लोज वंस से मिलती हुई दिख रही हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए रैबिट स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है now is a lucky time. तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए बहुत ग्रेट एनर्जीज नहीं रह रही हैं, या मैं कहूँगी कुछ अच्छी चीज़ें हो रही हैं, कुछ इतनी अच्छी चीज़ें नहीं हो रही हैं, और यही ज़िंदगी भी है। लेकिन गाइडेंस का कार्ड कहता है कि जो भी you know issues हैं, मसले हैं, कहीं यही राइट टाइम है जो आप चाहते हैं उसको मैनिफेस्ट करने के लिए। क्योंकि रैबिट देखिए एक फर्टाइल ग्राउंड की बात करता है और फर्टाइल ग्राउंड में अगर हम बीज नहीं बोते हैं तो पौधा नहीं मिलता है। फर्टाइल ग्राउंड हमें यही प्रॉमिस करता है कि अगेन हमने बीज बोया तो डेफिनेटली हमें पौधा मिलेगा।
तो ज़रूर you know जो आप चाहते हैं उसके लिए आप पॉजिटिवली एफर्ट करें, मेहनत करें। जो इश्यूज़ हैं वो कहीं आपको पुल बैक ना करें या फिर आपके मकसद, आपके गोल की तरफ एक्शन इनिशिएटिव लेने से ना रोकें। इस चीज़ का आप ज़रूर ख्याल रखें। और देखिए now is the lucky time का कार्ड आपको ये भी मैसेज दे रहा है कि जो भी इश्यूज़ हैं इसमें से बहुत आसानी से आप बाहर निकल जाएंगे, क्योंकि डेस्टिनी आपको फेवर कर रही है, लक आपका साथ दे रहा है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए स्कॉर्पियो साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of green, all shades of blue इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।